प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी दबाए ताकि मेरे वीडियो का नोट्फिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे आज मैं आपको आज के दैनिक पंचांग के बारे में बताने जा रहा हूँ आज दिनांग 11 नौमबर 2020 दिन बुद्धवार बुद्धवार भगवान गणेश का दिन माना गया है आज जिनका भी जन्मदीन है उनको उनके जन्मदीन की धेर सारी शुभ का मनाए आप सभी भगवान गणेश का करपा सदैव बना रहे आज कार्तिक माह क्रश्न पक्ष की एकादशी दिथी होंगी अगले दिन मध्य रात्री 12 बजकर 43 मिनद तक सुर्योदय सुभा 6 बजकर 4 मिनद और सुर्यास्त साम 5 बजकर 2 मिनद चंद्रोदय यानि की चंद्रमा उधित होंगे रात्री 1 बजकर 23 मिनद पे और चंद्रास्त यानि की चंद्रमा अस्त होंगे दो पहर दो बजकर 29 मिनट पे सुर्य तोला राशी में रहेंगे और चंद्रमा शिह राशी में यहाँ शरद रितु है अयन दक्षिनायन रहेगा दिशाशूल की बात करे तो आज बुद्धवार दिन होने के कारण आज के दिन उत्तर पुर्व और इशान दिशा की यात्रा ना करे यह लावकारी नहीं होगा आज के दिन तिल या धनिया खाकर घर से बाहर निकले इससे पहले पांच कदम पीछे चले फिर अपने गंतब विकियोर आगे बढ़े आज बुद्धवार का दिन भगवान गणेश का दिन माना गया है आज के दिन भगवान गणेश का पुरे विधी विधान से पूजन करे تو यह बहुत ही लावकारी होगा भगवान गणेश को शिंदूर चढ़ाएं और उनको मोदक का भोग लगाए तो यहां अत्यन्त लावक जल मिला करके अश्नान करे और भगवान विश्णु माता लक्ष्मी का पूजन करे तो यह बहुत ही लावकारी होगा एक आदशी व्रत करने से मनुश्य के सारे पाप नश्ट हो जाते हैं और उन्हें अंत में मुक्ष की प्राप्ति होती है इस बार आज के दिन रमा एक आद और गुली कालम समय होगा सुभा दस बजकर इंग्यारा मिनट से सुभा इंग्यारा बजकर ते तीस मिनट तक तक अब आईए जानते हैं आज के राहुकाल समय के दौरान कोई भी शुहकारे ना करे यह लावकारी नहीं होगा तो राहुकाल का समय होगा सुबह 11 बजकर 33 मिनट से 2 पहर 12 बजकर 55 मिनट तक यहां विक्रम शंबत 2017 प्रमादी है और शक्षंबत 1942 सरवरी तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करे साथ में वेल आइकन घंटी दबाए वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करे सुखी रहे और स्वस्त रहे जैस्रे राधे कृष्ण धन्यवाद